Hey everyone, so welcome back to my channel. और आज की मेरी क्लास है इलेक्ट्रोकैपिलरी कर्व्स, या जिसे हम लिपमैन इक्वेशन भी बोलते हैं। Physical chemistry का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, MSc chemistry का टॉपिक है, आईआईटी जैम के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सीएसआईआर के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको कहीं भी इस टाइप से क्लासेस नहीं मिलेंगी। इस एक चैनल पे आपको केमिस्ट्री के हर एक टॉपिक की क्लास मिल जाएगी। तो I hope आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं अब इस एक टॉपिक को। The relation between the surface tension and polarizing potential was first studied by Lippmann. ठीक है, यानी कि जब भी हम सरफेस टेंशन की या पोलराइजिंग पोटेंशियल की बात करेंगे, so these both are studied by Lippmann. Then in this method, a very narrow capillary is taken as and an interface between Hg and aqueous solution is kept by applying a suitable pressure when a given polarizing tension has been set up by between the Hg and aqueous layer. The relation between the interfacial potential is shown in the figure. अब देखो, अभी कुछ समझ नहीं आया होगा आपको क्योंकि मैंने सिर्फ पढ़ा है। सबसे पहले तो इसे किसकी स्टडी की थी लिपमैन ने, ये आपके माइंड में होना चाहिए कि सरफेस टेंशन और पोलराइजिंग पोटेंशियल की स्टडी जो की थी आपकी वो लिपमैन ने की थी। Then इस मेथड में क्या होता है, हम एक नैरो कैपिलरी ट्यूब लेते हैं। आपको पता है कैपिलरी ट्यूब क्या होती है, प्रैक्टिकल क्या है ना केमिस्ट्री में तो पता होगी, ठीक है। वो लेते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, उसे इंटरफेस यानी कि उसे रख देते हैं एक्वस सॉल्यूशन और एच जी के बीच में, ठीक है। कैपिलरी ट्यूब ली, ठीक है, एच जी और एक्वस सॉल्यूशन लिया, है ना, और उसे कैपिलरी ट्यूब को रख दिया। अब उसे सुटेबल प्रेशर दिया गया। तो जब हम सुटेबल प्रेशर देते हैं, ठीक है, उसे सेट करने के बाद तो एक ये लाइन आपको देखने के लिए मिलती है। अब ये लाइन किस किस के बीच में होती है, ये होती है आपकी इंटरफेस टेंशन और पोटेंशियल। तो क्या होता है, सबसे पहले ये मिड में होती है, then ये इंक्रीज हो जाती है, पोटेंशियल आपकी इंक्रीज हो जाती है, then again ये डिक्रीज हो जाती है, है ना। राइजिंग देखो, है ना, एंड then यहाँ पर डिक्रीजिंग। सेम ये आके क्या है, इसे हम बोलेंगे एनोजेनिक ब्रांच और इसे हम बोलेंगे कैथोडिक ब्रांच। एग्जैक्टली समझ आ गया। अब थोड़ा सा आगे देख लेते हैं। Physical chemistry है, थोड़ा सा तो आपको माइंड से समझना है, बट ये टफ नहीं थे। यहाँ तक तो मैंने आपको बहुत ईजीली बोल के समझा दिया। सेम हिंदी इंग्लिश का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए आप सबका, क्योंकि आप सब कमेंट करते हो मैम हिंदी में समझाए, तो मैं हिंदी में ही आप लोगों को समझा रही हूँ, ठीक है।
अब जब ये हम एक्सपेरिमेंट देखते हैं तो हमें कैसा कर्व मिलता है, पैराबोलिक कर्व। ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें इसमें पैराबोलिक कर्व देखने के लिए मिलता है। And at the electrocapillary maximum the charge on the mercury is zero. अब इसमें क्या हो जाता है, जो मर्करी पे चार्ज है ना वो ज़ीरो हो जाता है। For delta G S upon D E is equal to zero. At that point G S upon D E is equal to minus delta, ठीक है। और ये यहाँ से आपका मेन पॉइंट आ जाता है। Then on rising branch, branch जैसा मैंने आपको देखो डायग्राम में दिखाया, देखो यहाँ पे राइजिंग है ना, राइजिंग ब्रांच, तो on the rising branch the H G bears a positive charge and on the decreasing branch a negative charge. तो जब राइजिंग है ना, ये इस टाइप से ही तो देखने को मिल रहा था आपको, तो जब ये राइजिंग होगी तो यहाँ पे कैसा होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा, और जब डिक्रीजिंग देखने के लिए मिलेगी तो वहाँ पे नेगेटिव चार्ज होगा। सेम ये आपका एनायनिक एंड ये आपका कैथोडिक होगा। यही मैंने पीछे डायग्राम में भी इसलिए आपको बताया हुआ था। अब यहाँ पे देखो electrocapillary curves of different solution of K M N O three are shown. और जब हम के एम एन ओ थ्री पे एक्सपेरिमेंट करेंगे तो इस टाइप से हमें थ्री लेयर्स इसकी देखने के लिए मिलेंगी और पॉजिटिव नेगेटिव साइन भी मिलेंगे। पोटेंशियल इन वोल्ट है और G S upon G mu I इसमें क्या होगा, नेगेटिव होगा के एम एन ओ थ्री के केस में। और यहाँ पे आपका टॉपिक ख़त्म हो जाता है। आई होप आपको ये टॉपिक पसंद आया है। Like share subscribe please classes को कर देना। केमिस्ट्री के वर्ल्ड में पहला ऐसा चैनल है जो केमिस्ट्री को आपको हिंदी में करके समझाता है और MSc में तो भाई ऐसे क्वेश्चन पेपर आते हैं। तो I hope you will like this class. Like share subscribe कर ही दिया होगा आपने। So thank you for watching.